दोस्तों IPL 2024 में कल दो बड़े और रोमांचक मुकाबले खेले गए, जहां इन रोमांचक के पहले मुकाबले में दिल्ली कैपिटल ने मुंबई इंडियंस को हराया, तो वहीं दूसरे रोमांचक मुकाबले में लखनऊ सुपर जायंट्स को राजस्थान रॉयल्स ने हरा दिया। और ये दो मैचों के बाद जहां एक टीम ऐसी है जो IPL 2024 के प्लेऑफ में ऑफिशियली क्वालिफाई कर ली है, तो वहीं तीन टीमें ऐसी है जो ऑलमोस्ट प्लेऑफ से बाहर हो चुकी है। बाकी का चेन्नई सुपर किंग, मुंबई इंडियंस समेत इन टीमों को प्लेऑफ में क्वालिफाई करने का पूरा सिनेरियो क्या है, किस टीम के अब कितने चांस है प्लेऑफ में क्वालिफाई करने का, इस वीडियो में आपको सभी जानकारी जो है मिलने वाली है। तो दोस्तों वीडियो रहने वाली है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, वीडियो में अंत तक बने रहना। और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। वैसे दोस्तों आईपीएल से जुड़ी हर छोटी बड़ी नई अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारा Telegram चैनल जो है ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो आइए चलो जो है वीडियो की शुरुआत करते हैं।
दोस्तों
IPL 2024 के प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए टीमों को कम से कम 16 अंकों की आवश्यकता रहने वाली है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं उस टीम की जो IPL 2024 के प्लेऑफ में ऑफिशियली क्वालिफाई कर लिए, जो कि है संजू सैमसन की कप्तानी वाली टीम राजस्थान रॉयल्स। राजस्थान रॉयल्स ने कल के मैच में लखनऊ सुपर जायंट्स को हराकर अपनी जगह प्लेऑफ में पक्की कर चुकी है। राजस्थान रॉयल्स 9 मैचों में से 8 मैच जीत करके 16 अंक हासिल किए और 16 अंकों के साथ ये टीम प्लेऑफ में जगह बना ली है। बात करते हैं उन तीन टीमों की जिनके प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के चांसेस बेहद कम है। ये टीमें जो है ऑलमोस्ट प्लेऑफ से बाहर हो सकती हैं, जिनमें है पंजाब किंग्स, मुंबई इंडियंस और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु। जहां पंजाब किंग्स, मुंबई इंडियंस के 9-9 मैचों में 6-6 अंक है, तो रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के 9 मैच में 4 अंक है। पंजाब किंग्स और मुंबई इंडियंस के अपने वाले 5 के पांचों मैच में जीत दर्ज करके 10-10 अंक हासिल करना होगा प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। अगर आने वाले दो मैचों में इन दोनों टीमों को और हार मिल जाती है तो ये टीमें जो है ऑफिशियली प्लेऑफ से बाहर हो सकती है। तो ये रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के बाकी बचे 5 के पांचों मैच में जीत दर्ज करनी होगी। अगर एक भी मैच में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु को और हार मिलती है तो ये टीम जो है ऑफिशियली प्लेऑफ से बाहर हो जाएगी। जहां पंजाब की मुंबई इंडियंस के प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के चांसेस है 10 से 15% नजर आ रहे, तो ही रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु को प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के चांसेस है 10 से 12% दिखाई दे रहे हैं। और अब बात करते हैं उन टीमों की जिनके प्लेऑफ में क्वालिफाई करने की उम्मीदें पूरी तरह से कायम है। बात करें Kolkata Knight Riders, Sunrisers Hyderabad, Lucknow Super Giants और दिल्ली कैपिटल की, तो इन चार टीमों के पास 10-10 अंक है। कोलकाता नाइट और सनराइजर्स हैदराबाद के 8-8 मैचों में 5-5 मैच जीत करके 10-10 अंक हासिल किए, जबकि लखनऊ सुपर जायंट्स ने 9 मैचों में 5 मैच जीत करके 10 अंक हासिल किए, तो इन दिल्ली कैपिटल ने 10 मैचों में 5 मैच जीत करके 10 अंक हासिल किए। अभी इन टीमों को कम से कम 6-6 अंकों की और तलाश रहने वाली है प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। जहां कोलकाता नाइट सनराइजर्स हैदराबाद के प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के चांसेस है 75 से 80 परसेंट नजर आ रहे हैं। तो वहीं लखनऊ सुपर जायंट के जो चांसेस है 65 से 70 परसेंट, जबकि दिल्ली कैपिटल के प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के चांसेस है 50 से 60 परसेंट दिखाई दे रहे हैं। चेन्नई सुपर किंग और गुजरात टाइटन के पास आठ आठ अंक है। चेन्नई सुपर किंग ने आठ मैचों में चार मैच जीत करके आठ अंक हासिल किया, जबकि गुजरात टाइटन ने नौ मैचों में चार मैच जीत करके आठ अंक हासिल कर पाई है। अब ये दोनों टीमों को बाकी बचे आठ आठ अंक और हासिल करना होगा। अगर चेन्नई सुपर किंग चार मैच में जीत करके आठ अंक और हासिल कर लेती है तो टीम प्ले ऑफ में क्वालिफाई कर जाएगी। तो गुजरात टाइटन के पांच मैचों में चार मैच जीत करके आठ अंक और हासिल करना होगा। साथ में इस टीम को नेट रन रेट भी बेहतरीन करना होगा। अगर गुजरात टाइटन आने वाले अपने दो से तीन मुकाबले में और हार जाती तो प्ले ऑफ से भी बाहर हो सकती है। जहां चेन्नई सुपर किंग के प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के चांसेस है 45 से 50 परसेंट है, तो वहीं गुजरात टाइटन के जो है 35 से 40 परसेंट नजर आ रहे हैं प्ले ऑफ में जाने के। तो दोस्तों ये रहा IPL 2024 के प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने का पूरा सिनेरियो। तो आपको क्या लगता है राजस्थान रॉयल्स जो पहली टीम प्ले ऑफ में क्वालिफाई की है उनके साथ कौन सी वो तीन टीमें रहेंगी, के के आर, सनराइजर्स हैदराबाद, लखनऊ सुपर जायंट्स या फिर दिल्ली कैपिटल या फिर कोई और टीम? कमेंट करके आप हमें जरूर बताएं। तो दोस्तों इस वीडियो में अगर आप वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you so much guys for watching this video.